नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का sapnas home schooling के चैनल में। और आज हम दसवीं कक्षा हिंदी का छठा पाठ गिरिधर नागर इसका स्वाध्याय लिखने वाले हैं। अगर आप नए हो इस चैनल को चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन दबाइए। और पहला प्रश्न है, सूचना के अनुसार कृतियाँ कीजिए। एक, संजाल पूर्ण कीजिए। होली के समय आनंद निर्मित करने वाले घटक। तो उत्तर है पखवाज, प्रेम पिचकारी, केसर गुलाल, करताल। प्रश्न दो है, प्रवाह तालिका पूर्ण कीजिए। प्रवाह तालिका पूर्ण कीजिए में पहला है कन्हैया की विशेषताएं। उत्तर लिखिए, गिरी को धारण करने वाला, गायों को पालक, सिर पर मोरपंख का मुकुट पहनने वाले, भक्तों को संसार रूपी सागर से पार उतारने वाले। प्रश्न तीसरा है, इस अर्थ में आए शब्द लिखिए। दासी, साजन, बार बार और आकाश। उत्तर है दासी, चेरी, साजन, पति, बार बार, बेर बेर, आकाश, अंबर। प्रश्न चौथा है कन्हैया के नाम, गिरिधर, गोपाल। प्रश्न पांच है, दूसरे पद का सरल अर्थ लिखिए। हरि बिन कून गति मेरी, मैं शरण हूँ तेरी। उत्तर है, हे हरि, आपके बिना मेरा कौन है, अर्थात आपके सिवा मेरा कोई ठिकाना नहीं है। आप ही मेरा पालन करने वाले हैं और मैं आपकी दासी हूँ। मैं रात दिन हर समय आपका ही नाम जपती रहती हूँ। मैं बार बार आपको पुकारती हूँ क्योंकि मुझे आपके दर्शनों की तीव्र लालसा है। यह संसार विभिन्न प्रकार के दोषों और विकारों से भरा हुआ सागर है, जिसके बीच मैं घिर गई हूँ। इस संसार रूपी सागर में मेरी नाव टूट गई है। हे प्रभु, आप शीघ्र इस नाव का पाल बांधिए, अन्यथा यह जीवन नौका इस संसार सागर में डूब जाएगी। हे प्रियतम, आपकी यह विरहनी निरंतर आपकी बाट जोहती रहती है, आपके आगमन की प्रतीक्षा करती रहती है। आपकी यह दासी मीरा सदा आपके नाम का स्मरण करती रहती है और आपकी शरण में आई है। उपयोजित लेखन यहाँ पे लिखना है। निम्नलिखित शब्दों के आधार पर कहानी लेखन कीजिए तथा उचित शीर्षक दीजिए। यह सवाल आपको परीक्षा में भी आ सकता है, इस प्रकार के सवाल आते हैं। तो यहाँ पे हमें शब्द दिए गए हैं, अलमारी, गिलहरी, चावल के पापड़, छोटा बच्चा। तो यहाँ पे जीव दया, जीव दया ऐसे है, जीव दया नहीं है, जीव दया। एक गांव में एक छोटा बच्चा रहता था, उसका नाम चिंटू था। एक दिन चिंटू अपने घर के बाहर खेल रहा था। उसने देखा कि सामने एक पेड़ के नीचे दो तीन कौवे किसी चीज पर चोंच मार रहे हैं और वहां से हल्की हल्की चीची की आवाज आ रही है। चिंटू दौड़कर वहां पहुंचा और उसने उस कौवों को वहां से उड़ाया। उसने देखा कि एक छोटी सी गिलहरी वहां चीची कर रही थी। उसका शरीर कौवों की चोंच से घायल हो गया था। चिंटू ने अपनी जेब से रुमाल निकाला और डरे बिना धीरे से गिलहरी को उठा लिया।
उसने घर के अंदर लाकर उसे पानी पिलाया। उसके घाव को साफ करके उस पर सोफ्रामाइसिन लगाई और उसे मेज पर बिठा दिया। गिलहरी कुछ देर बाद धीरे धीरे मेज पर घूमने लगी। मेज पर एक प्लेट में चावल के पापड़ रखे थे। गिलहरी ने एक पापड़ उठाया और अपने अगले दांतों दोनों पंजों में पकड़कर धीरे धीरे उसे खाने लगी। चिंटू को बहुत अच्छा लगा। उसने माँ से पूछा कि जब तक गिलहरी बिल्कुल ठीक नहीं हो जाती, क्या मैं उसे अपने पास रख सकता हूँ? अभी अगर वह बाहर जाएगी तो कौन उसे अपना आहार बना लेंगे? माँ को चिंटू की ऐसी सोच पर गर्व हुआ और उन्होंने खुशी खुशी उसकी बात मान ली। चिंटू ने अपनी किताबों और खुली अलमारी के एक खाने में एक तौलिया बिछाकर गिलहरी को बैठा दिया। उसके पास चावल के कुछ पापड़ तथा अमरूद के कुछ टुकड़े रख दिए। तीन चार दिन बाद जब गिलहरी अच्छी तरह दौड़ने लगी तो चिंटू ने उसे बाहर पेड़ पर छोड़ दिया। सीख, हमें पशु पक्षियों के प्रति दया भाव रखना चाहिए। अपठित पद्यांश तो सूचना के अनुसार कृतियां कीजिए। काम जरा लेकर देखो, सख्त बात से नहीं स्नेह से, अपने अंतर का नेह अरे तुम उसे जरा देख कर देखो। कितने भी गहरे रहे गर्त, हर जगह प्यार जा सकता है। कितना भी भ्रष्ट जमाना हो, हर समय प्यार भा सकता है। जो गिरे हुए को उठा सके, इससे प्यारा कुछ जतन नहीं, दे प्यार उठा पाए न जिसे, इतना गहरा कुछ पतन नहीं। भवानी प्रसाद मिश्र की ये पंक्तियां थी। प्रश्न एक है, उत्तर लिखिए। किसी की किसी से काम करवाने के लिए उपयुक्त स्नेह, हर समय अच्छी लगने वाली बात, प्यार। अच्छा प्रयत्न ही है गिरे हुए को उठाना और यही अधोगति है गिरे हुए को न उठाना। पद्यांश की तीसरी और चौथी पंक्ति का संदेश लिखिए। तो यहाँ पे संदेश है। उत्तर, कवि प्रेम का महत्व समझाते हुए कहते हैं कि भले ही कोई हमसे कितना भी सख्त, दूर या नाराज क्यों न हो, किंतु अपने अंदर का स्नेह प्रकट करके उन्हें सहानुभूति देकर उनके भीतर के प्रेम की भावना निर्मित कर सकते हैं। कवि कहते हैं कि जमाना चाहे जितना भी भ्रष्ट हो जाए, किंतु निस्वार्थ, पवित्र और सच्चे प्रेम का अस्तित्व वह उसकी लोकप्रियता सदैव बनी रहती है। वह हर समय अच्छा लग सकता है। इन पंक्तियों के माध्यम से कवि ने यह संदेश देना चाहा है कि हमें हर किसी से प्रेमपूर्वक व्यवहार करना चाहिए। भाषा बिंदु में प्रश्न है, कोष्टक में दिए गए प्रत्येक कारक चिन्ह से अलग अलग वाक्य बनाइए और उनके कारक लिखिए। तो यहाँ पे ने, को, से, का, की, के, में, पर, है, अरे के लिए यह शब्द है। तो उत्तर यहाँ पे लिखना है ने, विद्या ने खाना बनाया, कारक है कर्ता। को, सपना ने शशि को तोहफा दिया, कारक है कर्म। से, सोनाली गाड़ी से गांव जाती है, कारक है करण। का, मेरे पापा का नाम रमेश है, कारक है संबंध। की, रेणुका सीता की सहेली है, कारक है संबंध। के, नीरज के दो मकान है, कारक है संबंध। मैं ध्रुवी पढ़ाई में तेज है, कारक है अधिकरण। पर छत पर चिड़िया दाने चुग रही है, कारक है अधिकरण। हे हे राम कितनी धूप है यहाँ, कारक है संबोधन। अरे अरे राजेश तुम कहाँ चले, कारक है संबोधन। के लिए हेमा ने भगवान के लिए प्रसाद बनाया, कारक है संप्रदान। धन्यवाद विद्यार्थी मित्रों, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो ज़रूर इस वीडियो को लाइक कीजिए और आपके कमेंट हो तो आप हमें ज़रूर बताइएगा और किसी भी वीडियो की आपको ज़रूरत हो तो आप कमेंट करके हमें बता सकते हैं, हम जल्द से जल्द अपलोड कर देंगे। और ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, धन्यवाद।